तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं wrestling fans network. सबसे पहले गाइस हम लोग अपनी बातों को शुरू करेंगे Cody Rhodes versus AJ Styles के बैकलैश मैच से। तो भाई बैकलैश के अंदर इन्होंने एक बहुत अच्छा मैच डिलीवर करा, बहुत कमाल का, एंड इसको इवन ट्रिपल एच ने भी अप्रिशिएट करा था प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर। अब इसको मेल्टजर ने रेट कर दिया है, डेव मेल्टजर की रेटिंग्स आ चुकी है इसको लेके, एंड इन्होंने 5 स्टार्स दिए हैं इस वाले मैच को। बहुत रेयरली होता है कि डेव मेल्टजर किसी WWE के मैच को 5 स्टार रेट करें, लेकिन यहाँ पर इन्होंने करा है इस वाले मैच को because ये डिजर्व करता था। डिजर्व तो भाई वैसे बहुत सारे WWE के मैचेस करते थे, लेकिन मेल्टजर ने उनको नहीं दिया, बट इस वाले मैच को दिया है, ये अच्छी बात है। कोडी रोड्स की पहली टाइटल डिफेंस थी बैकलैश के अंदर रेसलमेनिया में जीतने के बाद, इसको मिला है 5 स्टार। एंड साथ में AJ Styles के करियर का ये पहला मैच है जिसको डेव मेल्टजर ने रेट करा है 5 स्टार। साथ में रोमन रेंस की इतनी लंबी रेन थी, रोमन के किसी भी मैच को, किसी भी सिंगल्स मैच को डेव मेल्टजर ने 5 स्टार की रेटिंग्स नहीं दी, लेकिन कोडी की पहली टाइटल डिफेंस मेल्टजर के हाथों से 5 स्टार लेके निकल गई। तो ये एक बहुत अच्छी रेटिंग है भाई इस वाले मैच के लिए, एंड अच्छा मैच था अनडाउटली, इसको आप रिपीट पे भी इंजॉय कर सकते हो 2-3 बार चाहो तो। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि एक कंप्लीट बैकलैश की रेटिंग्स को लेके। ये तो अभी मैंने आपको कोडी वर्सेज AJ Styles के मैच की स्टार रेटिंग्स बताई, बैकलैश की ओवरऑल रेटिंग्स देख लेते हैं डेव मेल्टजर की, आप लोग देख सकते होगे। आप लोग बताना आप लोग अग्री करते हो या फिर नहीं। तो Bloodline versus Kevin Owens and Randy Orton का मैच जो कि एक नॉर्मल टैग टीम मैच था, बाद में स्ट्रीट फाइट के अंदर बदल गया बैकलैश के अंदर ही, इसको रेट करा गया 4.75 एंड I think बहुत परफेक्ट रेटिंग्स है, बिल्कुल सही रेटिंग है। 4.75 तो बिल्कुल डिजर्व करता था। I think 5 भी ज़्यादा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन 4.75 भी सही है, बहुत अच्छा I mean. इसके बाद Bayley versus Naomi versus Tiffany Stratton women's championship का मैच, इस वाले मैच को भी बहुत अच्छी रेटिंग्स मिली है, 4.5 रेट करा है मेल्टजर ने इसको। आप लोग कितना रेट करना चाहोगे कमेंट करके बताना। I think ये भी बिल्कुल सही है, डिजर्विंग है। डायमंड प्रेस्ट वर्सेज जे उसो को भी सही रेटिंग्स मिली है मेरे अकॉर्डिंग, 3.5 की रेटिंग दी है, 3.5 की स्टार रेटिंग्स है मेल्टजर की तरफ से। उसके बाद Bianca Belair and Jade Cargill versus Kabuki Warriors, जहां पे बियांका एंड जेड कारगिल बनती हैं new women's tag team champions, इसको इन्होंने रेट करा है 3 स्टार, यानी कि 3 स्टार की रेटिंग मिली है इनको मेल्टजर की तरफ से। बाकी अपना मेन इवेंट मैंने आपको बताई, Cody Rhodes versus AJ Styles 5 stars लेके जाता है। I think ये ओवरऑल इन्होंने सही रेटिंग्स दी है, because जो ये काबुकी वॉरियर्स वाला मैच है ये 3 से ऊपर नहीं जाना चाहिए था, मुझे भी ऐसा लग रहा था, मैं तो शायद 3 से और नीचे देता, लेकिन फिर भी सही है। अभी के हिसाब से क्या आप लोग अग्री करते हो इनकी रेटिंग से, कमेंट करके बताना। बाकी अच्छा पेपर व्यू रहा अगर आप स्टार रेटिंग के हिसाब से देखोगे तो, because कोई सा भी ऐसा मैच नहीं है जो कि 3 रेटिंग से नीचे हो। So I think perfect pay per view था रेसलिंग वाइज में अगर आप देखोगे तो। एंड बाकी तो क्राउड ने तो भाई खुद इंप्रूव करा बहुत कुछ। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि कोडी रोड्स को लेकर। एंड कोडी रोड्स को किंग ऑफ the ring में कौन फेस करेगा, इसका सवाल जो है भाई बहुत सारे लोगों के दिमाग में, पता नहीं चल रहा कि कौन होगा, लेकिन डेव मेल्टजर ने इसको लेके अपनी अपडेट शेयर करी है कि क्या स्टेटस है कोडी रोड्स का king of the ring and queen of the ring को लेके, एंड क्या वो वहाँ पे कम्पीट करेंगे, करेंगे भी तो किसके अगेंस्ट कर सकते हैं, इसको लेके अपडेट मैं आपको वो बता देता हूँ। तो कहना है डेव मेल्टजर का कि कोडी रोड्स अभी प्लान्ड है king and queen of the ring को मेन इवेंट करने के लिए, यानी कि टाइटल मैच उनका होगा, वो होंगे कार्ड के अंदर। फाइटिंग चैंपियन बनना है तो होना भी चाहिए। एंड इसके बाद वो किसको फेस करेंगे तो एक नेम तो बताना काफ़ी मुश्किल है, डेव मेल्टजर के लिए भी काफ़ी मुश्किल है। 3-4 नेम ले डाले इन्होंने भाई। एक तो कहते हैं कि सोलो सिकोआ लग रहा है उनको कि सोलो सिकोआ हो सकते हैं, दूसरा केविन ओवंस का नेम लेते हैं, एलए नाइट का नेम लेते हैं एंड रैंडी ऑर्टन का नेम लेते हैं। तो ये 3-4 नेम्स इन्होंने ले दिए हैं। कहते हैं कि एजे स्टाइल्स मोस्ट लाइकली नहीं होंगे because AJ Styles tournament के अंदर है एंड उन्हें लगता है कि एजे स्टाइल्स टूर्नामेंट में आगे जाएंगे। हालांकि रैंडी ऑर्टन भी जीत सकते हैं, but you never know, Meltzer का ऐसा ही कहना है। अभी के हिसाब से कहना है इनका कि यही 3-4 लोगों में से कोई एक होंगे जो कि फेस करेंगे भाई कोडी रोड्स को king and queen of the ring में। काफ़ी मुश्किल है बताना कि कौन होगा, लेकिन जो भी है जल्दी से WWE को ट्रिगर पुल करना होगा क्योंकि अभी king and queen of the ring भी काफ़ी करीब है, ज़्यादा दूर नहीं है, अभी 10-15 दिन ही बचे हुए हैं, तो वो भी काफ़ी जल्दी इवेंट आ रहा है। तो WWE को जो भी करना है जल्दी करना है। अब आप लोग कमेंट करके बता सकते हो कि कोडी रोड्स को फेस करने के लिए परफेक्ट अपोनेंट कौन होगा। कुछ लोग तो शिंस्के नाकामुरा एंड अंड्राडे भी कह रहे हैं, बट I hope so कि ऐसा ना हो। आगे बढ़ते हैं गैस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है वाइट फैमिली को लेके, यानी न्यू वाइट फैमिली को लेके, कह सकते हो wyatt 6, कह सकते हो uncle howdy की फैक्शन को लेके। इसको लेके अपडेट है मेल्टजर की तरफ से। ये कहते हैं कि इनका डेब्यू कब हो सकता है, न्यू वाइट फैमिली का डेब्यू कब हो सकता है टेलीविजन पे। So according to Dave Meltzer on Wrestling Observer newsletter, it was noted that the QR codes being left have hinted at the idea of the new Wyatt family being introduced at the King and Queen of the Ring event in Saudi Arabia on May 25। तो बैकलैश फ्रांस के बाद मैंने आपको बताया कि अभी जो ईस्टर एग्स हैं भाई वो इंडिकेट यही करते हैं कि 25 मई को king and queen of the ring वाले इवेंट में सऊदी अरेबिया में हमें नई वाइट फैमिली देखने को मिलेगी। अगर वो नहीं देखने को मिलती है तो हो सकता है कोई एक मेंबर देखने को मिले या फिर कुछ तो स्टार्ट हो जाए टेलीविजन पे प्रॉपर स्टोरी। तो हो सकता है ये कि हमें देखने को मिले king and queen of the ring में, because Meltzer का भी ऐसा ही कहना है, the codes being left hint to the idea of the new Wyatt family being introduced on this show यानी कि king and queen of the ring. I think सही प्लेस होगा सऊदी वाला इवेंट, थोड़ा लगता भी है इन सारी चीज़ों के लिए, पता नहीं क्यों बट लगता है मेरे हिसाब से, मुझे ऐसा लगता है। तो अभी के हिसाब से भाई देखना होगा कि क्या पूरी फैक्शन आती है या फिर सिर्फ कोई फैक्शन का एक मेंबर आता है, डेक्स्टर लूमिस या फिर जोई गेसी या फिर एरिक रोवन या फिर निकी क्रॉस या फिर पूरे के पूरे सारे के सारे आ जाते हैं, या फिर you never know भाई हो सकता है uncle howdy अकेले भी आ जाए। तो देखना होगा जो होगा भाई, अब 15 दिन के अंदर मालूम चल जाएगा हमें। 25 तारीख को ऐसा कुछ बताना है डेव मेल्टजर का कि वहाँ पर न्यू वाइट फैमिली आपको आते हुए दिख जाएगी। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में जो कि WrestleMania 41 को लेके। तो मेल्टजर ने वापस से अपडेट दी है कोडी रोड्स एंड रॉक के मैच को लेके। कहते हैं कि कोडी रोड्स वर्सेस रॉक ही होगा WrestleMania 41 में, यही शेड्यूल्ड है। अभी मैं इसको और एलाबोरेट करता हूं, लेकिन अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो चैनल को, बिल्कुल फ्री है। यहाँ पे आपको WWE की अपडेट सबसे पहले सबसे फास्ट मिलती है, तो कुछ नहीं करना आपको, बस एक फ्री बटन है सब्सक्राइब के नीचे, उसको दबा दो, बाकी मेरी जिम्मेदारी। अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ क्या है अपडेट। कहना है plans are for Cody Rhodes versus the Rock for WrestleMania 41, people's champion versus WWE champion. थोड़ा सा और एक्सपैंड करके देखते हैं तो कहते हैं यहाँ पे Meltzer, at this point Cody Rhodes versus the Rock is scheduled for WrestleMania 41 with Rock's idea being WWE championship versus the people's championship. तो इनका कहना है मेल्टजर का कि अभी जो करंट प्लान है, जो शेड्यूल्ड प्लान है WrestleMania 40 के लिए, 41 के लिए my bad, वो है कोडी रोड्स वर्सेस रॉक का मैच। ये वाला मैच होगा एंड रॉक का जो आइडिया है वो ये है कि ये वाला मैच टाइटल वर्सेस टाइटल होना चाहिए, चैंपियन वर्सेस चैंपियन होना चाहिए, WWE championship versus people's championship. And हमने देखा भी था रॉक जब WrestleMania के बाद आए थे मंडे नाइट रॉ में, तो वो जो टाइटल एक्सचेंज वाला सीन हमने देखा था रॉक UNDISPUTED CHAMPIONSHIP अपने शोल्डर पर रखते हैं, कोडी रोड्स पीपल्स चैंपियनशिप पकड़ते हैं। तो वो देख के ही आइडिया लग गया था कि हाँ ऐसा कुछ हो सकता है आगे जाके। तो एक बहुत मैसिव मैच हो जाएगा चैंपियन वर्सेस चैंपियन। आखिरी बार रेसलमेनिया के अंदर रेसलमेनिया 38 में हुआ था, रोमन रेंस वहाँ पे डबल चैंपियन बने थे। लेकिन अब कौन बनेगा अगर ये चैंपियन वर्सेस चैंपियन मैच होगा तो आपको क्या लगता है कॉमेंट करके बताना। अभी के हिसाब से WWE match कर रही है, लेकिन क्या ये गलती होगी? Then Roman का क्या होगा? बहुत सारे क्वेश्चन है, क्या रोमन की हाइप ना डूब जाए? 50 तरीके के क्वेश्चन आएंगे। आपको क्या लगता है आप लोग कमेंट करके बता सकते हो। लेकिन वापस से रिपीट करते हैं कि WrestleMania 41 के लिए रॉक वर्सेस कोडी ही शेड्यूल्ड है एंड ये title versus title, champion versus champion, people champion versus WWE undisputed champion का मैच होगा। अब यहाँ पे गड़बड़ ये हो जाएगी ना, अगर कोडी हार गए तो कोडी के कंधे से UNDISPUTED टाइटल भी गई, रॉक डबल चैंपियन बन जाएंगे, उसके बाद रोमन रेंस आगे जाकर रॉक से दोनों टाइटल ले लेंगे। लेकिन अगर रॉक हारे तो then rock week दिखेंगे भाई रोमन को फेस करने के टाइम। तो दोनों साइड से कहीं ना कहीं वीक लिंक्स आ जाएंगे। अभी देखो क्या होता है भाई। मेरे हिसाब से अगर मुझे बुक करना रहेगा तो मैं तो भाई बुक कर दूंगा रॉक को जीतने के लिए। <laughs> ये वैसे मेरे ओपिनियन है, बाकी आप लोग बता सकते हो अपने ओपिनियंस कमेंट करके। अभी के हिसाब से भाई यही कुछ अपडेट है मेल्टजर की तरफ से। बाकी अभी बहुत लंबा टाइम है यार, 50 ओपिनियंस चेंज होंगे, हो सकता है रेसलमेनिया आते आते मुझे लगे कि कोडी को जीतना चाहिए, जो कि मुझे अभी भी हल्का फुल्का तो लगता ही है, because Cody वैसे भी पिन हो चुके हैं रेसलमेनिया नाइट 1 में 40 में, तो रेसलमेनिया 41 में वो फिर क्यों ही हारेंगे, काफ़ी ऑब्वियस भी हो जाएगा ये। फिलहाल इस वीडियो के लिए बस यही कुछ अपडेट्स थी। I hope आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मेरे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसी WWE की न्यूज़, रूमर, अपडेट सब कुछ सबसे पहले जानने को मिलती रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप चैनल को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।